किसान अंदोलन में CGI चंदर चोड की एंट्री सुप्रीम कोट बार एसोसियेशन ने CGI को लिखा कैसा लेटर CGI चंदर चोड ने क्या सुनाया बड़ा फैसला दिल्ली का बॉर्डर सील है किसानों का अंदोलन चरम पर है किसानों और सरकार के बीच संग्राम का माहौल है किसानों को रोकने के लिए दिल्ली बॉर्डर सील किया जा चुका है दिल्ली पुलिस ने आम लोगों को परेशानी से बचाने के लिए ट्रैफिक एडवाईजरी भी जारी कर दी है इनी सब के बीच ये मामलाब सुप्रीम कोट के सीजी आई डिवाईजरी चंदर चूर तक पहुच चुका है इस मामले में सीजी आई चंदर चूर ने एक बड़ा फैसला सुनाया है दरसल सीजी आई चंदर चूर को किसान अंदोलन को लेकर एक लेटर लिखा गया जिसमें किसानों को लेकर एक बड़ी मांग क्या दी गई है इस लेटर को लिखा है सुप्रीम कोट बार एसोसियेशन ने और साथ ही सीजी आई ने इस लेटर का जवाब भी देर दिया है बलकि एक बड़ा फैसला भी सुना दिया है सवाल ये है कि सुप्रीम कोट बार एसोसि के अध्यक्ष अधीश अगरवाल ने जो लेटर CGI चंदरचूर को लिखा है उसमें ये मांग की गई है कि किसानों के इस आंदोलन में जो किसान गलत उद्देश्यों से शामिल हुए हैं उनके खिलाब स्वता संग्यान लेकर कारवाई CGI की तरफ से की जाए साथ ही ये भी अ निरोध किया गया है कि इस आंदोलन की वज़ा से जो भी वकील आज कोर्ट में फेश नहीं हो पाए हैं उनके खिलाब कोई प्रतिकूल आदेश पारित ना किया जाए इतना ही नहीं सुप्रीम कोर्ट बार एस्सियेशन की तरफ से लिखे गई स्लेटर में ये भी कहा गया ह कि 2021 में लोगों को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ा था साथ ही ये विदावा किया गया था कि इस वज़ा से कई लोगों की जाने भी चली गई थी ऐसे में आज के इस आंदोलन को देखते हुए गलत उदेश्य से शामिल किसानों पर स्वता संज्यान लेकर करवा की जाए साथ ही देश के कोर्ट्स को ये आदेश भी धिया जाए कि कि किसाना उदोलन की वज़ा से जो भी वकील कोर्ट्स में पेश नहीं हो पा हैं उनके केसे दोलन को और पर संज्याय बदा करेंगि सिजयाई चंदुचूर के इस फैसले से सुप्रीम कोर्ट बार एसूसियेशन के साथ वकीलों को भी भारी रात मिली होगी क्योंकि कई बार केसेज में ऐसा होता है कि वकीलों के पेश नहीं होनी के वज़र से कोर्ट की तरफ से फैसला सुना भी दिया जाता है लेकिन आज भी प्रित परेस्थितियों के चलते कई वकील कोर्ट में पेश नहीं हो पाए होंगे ऐसे में अब जिस केस में भी वकील कोर्ट में नहीं पहुँच पाए होंगे CGI के फैसले के मुताबिक उन्हें अपने केसेज की सुनवाई के लिए नई तारिक दी जाएगी इस खबरम बस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वन इंडिया हिंदी के साथ